बारत में आजकल कई वर्षों से स्वच्चता अभ्यान सरकार के और से चलाया जा रहा है। गाउं में सफाई कारे से चुड़े करमचारियों में एक तरह से प्रदयों की ताश शुरू हो गई है। इसलिए ज़ाडू एवं सफाई के काम आने वाले अन्य उपकरणों की डिमांड भी काफी तेजी से बढ़ गई है। ब्रूम का बिजनस शुरू करने से पहले के टिल्स। कौन सा ज़ाडू कम? आधिक और कम बिखने के कारण क्या हो सकते हैं? जब इन सब का डेटा आपको मिल जाए तो आप आसानी से अनुमान लगा सकते हैं कि इस एरिया में किस सीजन में किस ज़ाडू का वेपार करना लाबकारी होगा। इस तरह से आपका कारकशेत्र और कारे करने का तरीका आपकी कस्टमर कस्टमर की पसंद आधिकार पता चल जाएगा तो आपको बिजनस करने में बहुत आसानी हो जाएगी। सस्ते और अच्छी क्वालिटी वाले माल की खोज ऐसे करें। बेतर तो यही होगा कि आप अपने कस्टमर की मनपसंद की जाडू का बिजनस माकेट में उपलब्ध माल से अच्छी क्वालिटी और सस्ती जाडू बनाकर करें। इसके अलावा आपको जाडू बांधने के लिए पतले तार, प्लास्टिक के तार, रसी, प्लास्टिक कैप, पाकिंग का समान एवं कटर आदी शहर में ही मिल जाएंगे। आप चाहें तो अपने नाम की पाकिंग करा कर मारकेट में माल बीट सकते हैं। इसके लिए शुरू में आप अपने नाम की पाकिंग को प्रिंट ना कराएं, क्योंकि ये महंगा पड़ेगा। इसकी जगा पर चिपकाने वाले स्टीकर बनवाले और उसे जाड़ू के हैंडल और पैकिंग पर चिपका सकते हैं। एक दुकान गोदाम तलाश कर लें। अब आपको बिजनर शिरू करने के लिए ऐसी जगा एक दुकान गोदाम तलाशें जहां से ट्रांसपोर्ट के सादन असानी से आ जा सकें। ये दुकान गोदाम प्राइम लोकेशन वाली महंगी दुकान ना हो तो कोई बात नहीं। यदि आपके पास मेन मार्केट में दुकान हो तो उससे अच्छी कोई और बात हो ही नहीं सकती। यदि नहीं है तो आप ये दुकान मार्केट के आसपास सस्ते एरिया में ले। दुकान में एक छोटा सा काउंटर बनवा लें जहां आप बैठ सकें और कोई ग्रहक आता है तो उससे डीलिंग कर सकें। इसके अलावा गोदाम को दो भागों में बाट लें, एक भाग में कच्छा माल और कारिगर के काम करने के जगा हो, दूसरे भाग में तयार किया गया माल रखा जा सकें। कॉम्पिटेटर को माद देने के लिए उनके रेट से कम रेट पर ग्रहकों को माल देना शुरू करतें। और ये काम लगातार 6 महीने तक करते रहें। इसमें आपको शुरू शुरू में मुनाफ़ा कम होगा, लेकिन आपको पहले बिजनस चलाने के लिए ये रणनीती बन इसके अलावा तीन महीने और छे महीने तक सामान लेने वाले ग्रहकों को कोई विशेश स्कीम देने का एहलान करें। इससे आपको ग्रहक भी मिल जाएंगे और लंबे समय तक साथ बने रहेंगे। लाइसेस कौन कौन से चाहिए। जाडू को बिजनस के लिए आपको कोई बड़ा लाइसेस नहीं चाहिए बलकि आपको सरकारी योजनाओं का लाव लेने के लिए कुछ कारवाई करनी होगी। जैसे अपनी फर्म का अकरशक नाम चुने, MSME विभाग में नाम रिजिस्टर कराएं, कुटीर और ग्राम उद्योग में फर्म को रिजिस्टर कराएं, जी एस्टी नमबर ले, लोकल अथोरिटी, ग्राम पंचायत, टाउन एरिया, नगरपालिका, नगर निगम से ट्रेड लाइसेंस ले। लागत का पता करें। आपको अपने बिजनस की कुल लागत का पता करना चाहिए इस बिजनस के लिए आपको एक दुकान, गोदान, ट बिजनस आप अपने घर के Lord करें शिरू कर सकते हैं, आप कम माल लेकर भी ये बिजनस शिरू कर सकते हैं, उसमें आप 10,000 रुपए से भी इस बिजनस टार्ट कर सकते हैं। इसके लावा मीडियम लेवल पर बिजनस शिरू करने में एक लाग से 3.000,00 लगाने होंगे और ब मुनाफ़ा कम से कम लिया जाता है। जैसे जैसे बिजनस मार्केट पकड़ता जाता है। वैसे वैसे मुनाफ़ा बढ़ता जाता है। एक दिन ऐसा भी आता है जो बिजनस पूरी तरह स्थापित हो जाता है। तब मुनाफ़ा अच्छा मिलने लगता है। इसी तरह आपके बिजनस का सच्चा साथी